इस वीडियो लेक्चर में जो UGC NET की प्रिपरेशन के लिए मैं कंटिन्यू क्लासेस आपको बिल्कुल हमारे चैनल पर फ्री मिलेगी और मैं Oceanography की जो क्लासेस आज से शुरू कर रहा हूँ। और अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है आपका तिरानवे पाँच सौ तीन चौवालीस सात सौ सताईस, इस पर मुझे मैसेज कर दीजिएगा और आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाएगी। और इसी साथ चैनल के साथ बने रहिएगा। और UGC NET दो हज़ार दिसंबर 2022 का अब एग्जाम आपका फरवरी या मार्च में होगा, उसके बाद जून में होगा, जून 2023 के अंदर होगा और उसके बाद दिसंबर 2023 के अंदर होगा। तो एक साल में तीन अटैम्प्ट आएंगे, तो आपके पास मौके ही मौके हैं। और इसी सपने को साकार करने के लिए मैंने बिल्कुल यूट्यूब पर आपके लिए हमारे चैनल पर बिल्कुल free classes topics by topic deep पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जो क्वेश्चन आते हैं वो हाई लेवल के आते हैं UGC NET के एग्जाम में। और जो एमए के अंदर है, आप किसी के अंदर ये एमए फर्स्ट सेम के अंदर है, कोई कई यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये सेकंड सेमेस्टर के अंदर Oceanography पढ़ाई जाती है, तो वो भी अपने वो भी स्टूडेंट आप देख सकते हैं। तो जितने भी Geography की UGC NET की तैयारी कर रहे हैं, उनके सपने को साकार करने के लिए मैंने ये ठान लिया है कि कम से कम मैं जितनी हेल्प कर सकूँ स्टूडेंट की अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करूँगा। अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव के आधार पर मैं जितना एक्सपीरियंस है मैं उतना आ, अपने अनुभव के आधार पर मैं आपको पढ़ाऊंगा, अच्छे से टॉपिक्स को क्लियर कराऊंगा। तो ज़्यादा देर न कर दे, आइए हम पढ़ते हैं कि Oceanography, Nature of Oceanography. तो Oceanography में मेनली किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है, तो पहले हम पिक्चर देख लेते हैं, उस पिक्चर से काफ़ी क्लियर हो जाएगा। तो Oceanography के अंदर हम बात करें कि हमारे पृथ्वी पर जलमंडल, हमारी पृथ्वी के पांच प्रमुख संघटकों अर्थात स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, जैवमंडल अर्थात हिममंडल में से एक महत्वपूर्ण संघटक है। तो यानी कि आपको पता है कि जो आपकी पूरी पृथ्वी है, ये मैं पिक्चर में आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिएगा एक बार, ये पिक्चर देखिएगा। तो आपको पता ही है कि जो अलग अलग ओशियंस है, पहले उनके बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं हम। कौन कौन से जो आपके प्रमुख ओशियंस है, समुद्र है, उनके बारे में हम जान लेते हैं। तो सबसे बड़ा पैसिफिक ओशियन जो आपका प्रशांत महासागर है, ये आपका इस साइड भी है, क्योंकि इस साइड भी है, क्योंकि पृथ्वी आपको पता है गोल है, तो इसलिए ये दोनों साइड दिखाया जाता है इस प्रकार मैप में। तो जो पैसिफिक ओशियन है सबसे बड़ा महासागर है ये। उसके बाद में सेकंड नंबर पर आता है जो आपका अटलांटिक महासागर है, जो एस के आकार का आपको पता है, मिडिल अटलांटिक रिज यहाँ पाई जाती है। इन इनको हम डीपली आगे पढ़ेंगे, बेसिक से हम एक बार इंट्रोडक्शन ले रहे हैं। आ, उसके बाद में हम बात करते हैं कि हिंद महासागर की। तो हिंद महासागर तीसरे नंबर पर आता है। और और उसके बाद में आपका आर्कटिक, जो आपका आर्कटिक जो ओशन है उसकी बात करते हैं, ये आपका ऊपर पड़ता है आर्कटिक ओशंस जो नो, नॉर्थ पोल के पास, और साउथ ओशंस दक्षिणी ओशियंस जो आपका ये कहाँ पड़ता है, यानी कि साउथ पोल के पास, यानी कि अंटार्कटिका महाद्वीप के चारों ओर ये पाया जाता है। तो इस प्रकार आपके कुल मिलाकर के पाँच महासागर हैं हमारे इस पूरी धरती पर, और सात महाद्वीप हैं जिनको आप देख रहे हैं। North America, South America, Europe, Africa, Asia और आपका ऑस्ट्रेलिया। तो इस प्रकार इनकी लोकेशंस आप जब भी Oceanography पढ़ें तो सबसे पहले आपको इनके नाम यानी कि बेसिक पता होना चाहिए, लोकेशन पता होना चाहिए। ये पूरे वर्ल्ड का मैप एक ज्योग्राफी के स्टूडेंट के माइंड में फिट होना चाहिए। नाम आते ही उसके स्ट्रक्चर को पता होना चाहिए कहाँ कहाँ तक है। तो ये ओशियंस महासागर है और समुद्र विज्ञान के अंदर इस इन महासागरों के सरफेस का अध्ययन किया जाता है। साथ ही इसके अंदर टेम्परेचर कितना है महासागर का, महासागर में के अंदर कौन कौन से मिनरल पाए जाते हैं, कौन कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं, इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। कौन सा महासागर कहाँ है, किस कौन से महासागर का टेम्परेचर किस प्रकार का है, महासागर अंदर महासागर के अंदर कौन कौन सी जो धाराएं चलती हैं उनका अध्ययन किया जाता है। और तो ये सब चीज़ें क्या है हम ओशियोना Oceanography के अंदर हम पढ़ते हैं। और यानी कि महासागर का टेम्परेचर आप देखें इक्वेटर लाइन पर जो भी आपका जो इक्वेटर लाइन है यहाँ पर क्या है कि टेम्परेचर ज़्यादा पाया जाता है। तो यहाँ से क्या है जो गर्म धाराएं चलती हैं इस साइड और यहाँ हिंद महासागर में और इसी प्रकार प्रशांत महासागर में। तो ये आपका Oceanography के अंदर इन सभी चीज़ों का डीपली अध्ययन किया जाता है। एक एक महासागर को हम डीपली पढ़ेंगे। एक बार हम इंट्रोडक्शन शुरुआत करेगी Oceanography के अंदर आखिरकार क्या चीज़ है, किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है, ये हमने बेसिकली जान लिया है। आइएगा हम शुरुआत करते हैं आगे के टॉपिक। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो हमने देख लिया, अब हम देखते हैं कि जो आपका जलमंडल हमारे पृथ्वी के पांच प्रमुख संघटकों अर्थात स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, जैवमंडल तथा हिममंडल से एक महत्वपूर्ण संघटक है। ठीक है, जो ग्लोब धरातलीय क्षेत्र यानी कि पूरा कितना है आपका ये छत्तीस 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 दस सात छः हजार, इस प्रकार आप ये आंकड़े देख सकते हैं कि वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला है। और इस तरह पृथ्वी के धरातल का 70.8% भाग सागरीय जल से आवृत है और इसे जलीय भाग का जलमंडल यानी कि हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। यानी कि आपको पता है कि 70 या करीबन लगभग इकहत्तर परसेंट के आर बार जो स्थल जो आपका क्या है जलीय भाग है। उसके बाद में और उसके इसलिए हाइड हाइड्रोस्फीयर यानी कि हाइड्रोलॉजी, समुद्र विज्ञान से हाइड्रोलॉजी किस प्रकार लगे वो आगे हम अध्ययन करेंगे। जलमंडल या सागरों के अध्ययन को समुद्र समुद्र विज्ञान कहते हैं। यानी कि इसके अंदर क्या किया जाता है मेनली समुद्र विज्ञान की अगर सीधा अर्थ समझे तो जलमंडल या सागरों के अध्ययन, यानी कि सागरों का अध्ययन किया जाता है डीपली, और जिसके अंतर्गत जलमंडल की भौतिक जैविक पहलुओं तथा उनकी जटिलताओं का वर्णन तथा व्याख्या को सम्मिलित किया जाता है। जे फ्राउड के अनुसार समुद्र विज्ञान के अंतर्गत सागरीय जल की विशेषताओं के जैविक यानी कि बायोलॉजिक पहलुओं के संदर्भ में गतिक और ऊष्मागतिक के मौलिक नियमों का अध्ययन किया जाता है। आइए हम कुछ जानवरों के बारे में अध्ययन करते हैं जो समुद्र के अंदर पाए जाते हैं, उनकी पिक्चर मैं दिखाना चाहूँगा आपको। तो ये देखिएगा किस प्रकार के जो कितने सुंदर सुंदर दृश्य है समुद्र के अंदर, कोरल रीफ, कछुए, मछलियाँ, कितनी प्रजातियों की मछलियाँ समुद्र के अंदर पाई जाती है। यानी समुद्र के अंदर अद्वितीय संसार बसा हुआ है। इस प्रकार ये देख सकते हैं कि कितना रोचक, कितना आकर्षक ऐसा लग रहा है। इस प्रकार समुद्र के अंदर किस प्रकार के जीव पाए जाते हैं ये देखिएगा, किस प्रकार के मछलियाँ, रंग बिरंगी मछलियाँ, जीव जंतु जो है वो समुद्र के अंदर पाए जाते हैं। तो इन चीज, इन सभी का जो अध्ययन है वो Oceanography के अंदर किया जाता है कि कौन से महासागर में किस प्रकार के जीव पाए जाते हैं, उन जीव जंतुओं के रहने के लिए किस प्रकार की एनवायरनमेंट कंडीशंस होनी चाहिए। आज के टाइम के जो समुद्र के अंदर किस प्रकार के जो जीव पाए जाते हैं, जैसे क्लेम्स है, ओस्टर है, लेबोस्टर है, ऑक्टोपस है, क्रेब है, श्रिम्प है, तो ये अलग अलग प्रकार के जेलीफिश है। ये आप अलग अलग जानवरों के पिक्चर देख सकते हैं। कितने कुछ मैंने जो जानवर पाए जाते हैं समुद्र से रिलेटेड उनकी मैंने यहाँ सील है, जैसे कि ये शार्क मछली आपकी जो डिस्कवरी चैनल पे आप देखते हैं जिन जानवरों को, वो यहाँ उनकी पिक्चर आप देख सकते हैं। और समुद्र विज्ञान को और अच्छे समझने के लिए आप Discovery channel, Animal Planet channel भी देखें, वो भी काफ़ी अच्छी आपको नॉलेज देते हैं इस बारे में। तो इन चीज़ों का आप अध्ययन करते रहें। और जैसे पैग पेंगुइन है आपकी अंटार्कटिका के अंदर पाई जाती है, जो ठंडे इलाके वहाँ पाई जाती है। तो इस प्रकार ये आप देख सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के जीव जो समुद्र के अंदर पाए जाते हैं, इनका डीपली अध्ययन किया जाता है। किस प्रकार के जानवरों के लिए किस प्रकार की कंडीशन चाहिए, इन सभी चीज़ों का अध्ययन जो है वो Oceanography के अंदर किया जाता है। ये कुछ जानवर है और ये कुछ और जानवर की पिक्चर्स मैं यहाँ दिखाना चाहूँगा जो समुद्र के अंदर, ये जैसे पक्षी कहेंगे कि आप समुद्र के अंदर रहते हैं, रहते नहीं, यानी कि समुद्र से जुड़े हुए हैं। ये यानी कि समुद्र के अंदर जो जीव रहते हैं, मछली रहती है, उनको खाकर ये जीवित रहते हैं। यानी कि समुद्र के तट के आसपास ऐसे आपने जैसे कि बगुले वगैरह को आपने जोड़ तालाब के आसपास देखा होगा, ऐसे जानवरों को, जैसे टिटोरी वगैरह होगी, ये बहुत सारे जानवर है। ये अलग अलग प्रकार की, यानी कि समुद्र के अंदर इतनी ज़्यादा जैव विविधताएं पाई जाती है, लाखों प्रजातियां। अनुमान है कि आज तक इतनी प्रजातियां पाई जाती है कि वैज्ञानिकों को भी नहीं पता इनकी गहराई, यानी कि जो आपका प्रशांत महासागर है कितना गहरा है।
उसके अंदर गहराइयों में लाखों जीव जंतु अलग अलग प्रकार की प्रजातियों के जीव जंतु जो पाए जाते हैं, उनकी खोज आज भी जारी है। जो गोताखोर हैं, जो वैज्ञानिक है, ओशियनोग्राफर हैं, वो बिल्कुल आज भी अध्ययन में लगे हुए हैं। इन जानवरों की अलग अलग प्रजातियाँ सामने आ रही है। इस यानी कि आपके धरातल पर यानी कि महाद्वीपों पर जितने प्रकार के जीव जंतु नहीं पाए जाते, उससे लाखों प्रकार की प्रजातियों के जीव जंतु जो आपका समुद्र के अंदर पाए जाते हैं। तो इन रोचक यानी कि बहुत कम ही लोगों को ये यानी कि जो गोताखोर रहते हैं वो अपनी जान जोखिम में डालकर इतनी समुद्र की गहराइयों में जा करके इन जीवों के पिक्चर लेते हैं, वीडियो लेते हैं, जो आप डिस्कवरी चैनल्स वगैरह में देखते हैं। तो इन सभी चीज इन जानवरों के लिए किस प्रकार की कंडीशंस होनी चाहिए। आज के टाइम में क्या है कि जो मनुष्य है वो यानी कि वाटर को यानी कि समुद्र के को पोल्यूटेड कर रहा है, और जिसके कारण क्या है कि समुद्र जो है वो काफ़ी पोल्यूटेड हो रहा है, जिस कारण ये जीव जंतु है ये मरने के कगार पे है। जैसे कोरल रीफ जो आपके उनका क्षय हो रहा है तो वो भी कोरल रीफ धीरे धीरे मिट रहे हैं। जैसे कि आप एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं कि ये एग्जाम्पल है आपका, देखिए जिस पर कछुए ने ये पोलोथीन वगैरह ले रखा है, तो इनकी बोतल्स वगैरह आप नीचे देख सकते हैं। इन कचरे के कारण ये इनको खा रहे हैं ये जानवर, और इससे पोलोथीन से क्या होता है कि इनके कव, इनके मुंह को कवर हो जाएगा या इनके मुंह के अंदर फंस जाएगा, इनके ऊपर कवर ढक जाएगा, तो ये सांस नहीं ले पाएंगे, दम घुट करके मर जाएंगे। तो ये इसके कारण ये जो समुद्र विज्ञान के अंदर इन चीज़ों का अध्ययन किया जाता है कि आज के टाइम में समुद्र पोल्यूटेड हो रहा है तो इन जीव जंतुओं पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, पोल्यूटेड होने से समुद्र का जल का टेम्परेचर बढ़ रहा है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन जो Oceanography के अंतर्गत किया जाता है। तो ये देखिए आप और भी कुछ पिक्चर मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखिएगा ये कितना पोल्यूटेड कर चुके हैं, यानी कि जो शहर के साथ, यानी कि जैसे कि मुंबई तट की अगर हम बात करें, मुंबई के साथ लगता जो समुद्र है, चेन्नई के साथ लगता समुद्र है, तो वहाँ का जो समुद्र है वो इस प्रकार पोल्यूटेड हो चुका है। लोग तरह तरह का कचरा समुद्र के अंदर फेंक रहे हैं, जिसके कारण जो समुद्र का जो पारिस्थितिक तंत्र है वो बहुत ही ख़राब हो रहा है। तो ये सब चीज़ें हैं वो समुद्र विज्ञान के अंदर अध्ययन की जाती हैं। और वैसे वैसे तो हमारे पास ये देखिए, ये मैंने पिक्चर आपको दिखाई दी थी, तो ये आपका इंडियन ओशियंस है, इसकी पिक्चर आप देख सकते हैं। इनके आगे आगे हम अध्ययन करेंगे। और ये देखिएगा कि जो समुद्र के अंदर जो माइनिंग की जाती है, तो माइनिंग की जाती है समुद्र के अंदर। माइनिंग तभी कर सकते हैं जब हमें समुद्र Oceanography पढ़ रखी हो, यानी कि अगर Oceanography नहीं पढ़ रखी तो समुद्र का स्ट्रक्चर किस प्रकार का है, कहाँ कहाँ तेल मिलेगा, कहाँ ये चीज़ें मिलेंगी, ये इन सब का अध्ययन नहीं हो पाएगा। तो जो जितने भी खनिज प्रकार खनिज पदार्थ समुद्र के अंदर पाए जाते हैं उनका अध्ययन Oceanography के अंतर्गत किया जाता है। तो ये देखिएगा कि किस प्रकार जो माइनिंग की जाती है, यानी कि तेल समुद्र से निकाला जाता है। जैसे आपका मुंबई मुंबई हाई तट है, मुंबई हाई है जो आपका, वो समुद्र यानी कि मुंबई से 170 किलोमीटर के दूर पड़ता है, तो वहाँ पर भी इसी प्रकार ही जो तेल माइनिंग की जाती है, देखिएगा किस प्रकार से ये जहाज से और जहाँ यानी कि ये माइनिंग की जा रही है और सोनार सिस्टम लगा करके यानी कि स्ट्रक्चर का पता लगाया जाता है कि देखिए नीचे से किस प्रकार जो आ, आ, कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, ये ऊपर ले जा रहे हैं। तो इन ये ये माइनिंग करने से क्या होता है कि यानी कि जो तेल वगैरह है कई बार लीक हो जाता है और वो समुद्र में फैल जाता है, जिसके कारण जो समुद्री जीव पर इफेक्ट पड़ रहा है। ये देखिएगा कि किस प्रकार माइनिंग का ये एक बैड इफेक्ट यहाँ इस पिक्चर में आप देख ही सकते हैं कि किस प्रकार से जो माइनिंग ये हो रही है यहाँ और इनका इफेक्ट इन जलीय जीव जंतुओं पर पड़ रहा है। और या आप इधर देख सकते हैं कि ये कौन कौन सी C O C O C O two इनकी खतरनाक जो गैसेज यहाँ से निकलती हैं उनका इफ़ेक्ट इन जीव जंतुओं पर पड़ता है, जिनके कारण क्या है इनकी तेल जो वगैरह ऊपर फैल जाता है ऊपर सरफेस पर, और जिसके कारण क्या है नीचे ऑक्सीजन नहीं जा पाती, ऑक्सीजन और ज़्यादा जल के अंदर घुल।